Weekly current affairs quiz episode 69 में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं एपिसोड के पहले प्रश्न से। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, संविधान का अनुच्छेद एक सौ अड़सठ राज्यों में विधानसभा के गठन से संबंधित है। दो, विधानसभा की निम्नतम सदस्य संख्या पचपन तय की गई है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन यानी आईएमओ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत को सबसे अधिक संख्या के साथ वर्ष 2024-25 के लिए आईएमओ परिषद के लिए चुना गया। दो, आईएमओ में वर्तमान में 175 सदस्य देश और तीन सहयोगी सदस्य हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी न तो एक और न ही दो। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी एनएचआरसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, राकेश अस्थाना को एनएचआरसी के विशेष मॉनिटरों में नियुक्त किया गया है। दो, एनएचआरसी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। अगला प्रश्न है, V O N R five G के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका पूरा नाम वॉइस ओवर फाइव जी है। दो, V O N R five G call गुणवत्ता में सुधार करने से संबंधित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, विश्व मलेरिया रिपोर्ट डब्ल्यू एच ओ जारी करता है। दो, भारत में 2025 तक मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य घोषित किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। अगला प्रश्न है, खबरों में रहा शब्द मिचौंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मिचौंग चक्रवात का नाम है। दो, चक्रवाती हवाएं भूमध्यरेखीय बेल्ट के सभी क्षेत्रों में चलती हैं।
उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, 5 दिसंबर 2014 को पहली बार विश्व मृदा दिवस मनाया गया। दो, 2023 के लिए इस दिवस की थीम मिट्टी और पानी जीवन का एक स्रोत है। तीन, भारत में अधिकांश स्थानों पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीनों, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीनों। अगला प्रश्न है, मैत्री दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, हाल ही में भारत श्रीलंका द्वारा मैत्री दिवस मनाया गया। दो, यह दिवस 16 दिसंबर को बांग्लादेश में विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। उपर्युक्त में से कितने कथन गलत हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीनों, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। अगला प्रश्न है, इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर रिपोर्ट 2023 किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है? A infrastructure development finance company, B infrastructure development corporation, C national institute of urban affairs, D उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, लाकाडोंग हल्दी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्राप्त है। दो, यह हल्दी मेघालय के जैंतिया हिल्स में पाई जाती है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, पोम्पे रोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक विषाणु जनित विकार है। दो, यह रोग एंजाइम एसिड अल्फा ग्लूकोजिडेज की कमी के कारण होता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। अगला प्रश्न है, कार्डियोपल्मोनरी रिससिटेशन प्रशिक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस कार्यक्रम को स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत शुरू किया गया है। दो, इसमें 10 लाख से अधिक प्रतिभागियों को एक बार में प्रशिक्षण दिया जाएगा। तीन, इसमें नागरिकों को ऑनलाइन माध्यम से सीपीआर का बुनियादी ज्ञान दिया जाएगा। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीनों, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीनों।
अगला प्रश्न है, आर वेंकट रमन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इनका जन्म तमिलनाडु में हुआ था। दो, ये कभी भी उपराष्ट्रपति के रूप में कार्यरत नहीं थे। तीन, माई प्रेसिडेंशियल ईयर्स इनकी रचना है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीनों, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। अगला प्रश्न है, व्हाइट लंग सिंड्रोम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह सिंड्रोम प्रभावित बच्चों में छाती के एक्सरे पर विशिष्ट पीले धब्बों से उत्पन्न होता है। दो, इसके उपचार में ऑक्सीजन थेरेपी का प्रयोग किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। अगला प्रश्न है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति थे। दो, उन्नीस सौ बावन में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। तीन, इनकी रचना इंडिया डिवाइडेड है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीनों, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। अगला प्रश्न है, नौसेना दिवस 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, हर साल 4 दिसंबर को नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। दो, यह दिवस ऑपरेशन ट्राइडेंट में नौसेना की उपलब्धियों की याद में मनाया जाता है। तीन, ऑपरेशन ट्राइडेंट भारत बांग्लादेश से संबंधित है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीनों, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। अगला प्रश्न है, श्री अरबिंदो के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, 5 दिसंबर को इनकी पुण्यतिथि मनाई जाती है। दो, 1926 में इनके नाम पर अरबिंदो आश्रम बना। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 7 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस के रूप में मनाया जाता है। आईसीएओ परिषद प्रत्येक 4 साल में इस दिवस के लिए थीम स्थापित करती है। तीन, 2023 की थीम वैश्विक विमानन विकास के लिए उन्नत नवाचार है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीनों, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। अगला प्रश्न है, अग्नि बैलिस्टिक मिसाइल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
एक, एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से अग्नि एक का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया। दो, 1990 में पहली बार अग्नि मिसाइल का परीक्षण किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। अगला प्रश्न है, जामुन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सीजीजीएम क्यूमिनी को आमतौर पर जामुन के नाम से जाना जाता है। दो, आईआईएसईआर भोपाल के शोधकर्ताओं ने जामुन के पेड़ का पहला जीनोम अनुक्रमण किया। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।